एक पुरानी झेन कहानी है। दो युवा संत किसी मड्डी रोड से गुजर रहे थे। एक का नाम था तानजैन और दूसरे का नाम था इकिडो। तानजैन अपने नियम कायदे कानून से चलने वाला, लेकिन इकिडो सहज अलमस्त योगी, अपनी मस्ती में मस्त रहने वाला। बारिश काफ़ी बरस चुकी थी, रास्ता कीचड़ से भर गया था, लेकिन दोनों को जाना ज़रूरी था, इसलिए दोनों ही उसी मड्डी रोड से गुजरते रहे। उन्होंने कुछ रास्ता तय किया कि तभी रास्ते में उन्हें एक महिला मिली, एक युवती मिली, अच्छी सुंदर युवती। उस युवती ने आगे चल रहे तानजैन से कहा कि मेरे पाँव में मोच आ गई है, आप ज़रा मेरा हाथ पकड़कर मुझे उठा दें और अगर हो सके तो मुझे रास्ता भी पार करवा दें। मैं अकेली हूँ, सांझ पड़ने के करीब है, मैं कहीं कोई मुसीबत में न फंस जाऊँ, इसलिए आप मेरी मदद करें। लेकिन तानसेन ने यह कहते हुए इनकार कर दिया कि मैं संत हूँ, महिलाओं को नहीं छूता और तुम जैसी सुंदर युवतियों को छूना तो मेरे लिए वैसे भी ठीक नहीं है। और इस तरह से इनकार करते हुए तानसेन आगे बढ़ गया। दो पाँच मिनट में ही इकिडो पहुंचा। इकिडो से भी उसने यही बात निवेदन की कि मेरे पाँव में मोच आ गई है, आप थोड़े मेरी मदद करें, मुझे खड़ा करवा दें और अगर हो सके तो मुझे सहारा देकर मुझे मेरे गांव तक पहुंचा दें। कीचड़ से भरा हुआ रास्ता है, मैं अकेली युवती हूँ, सांझ पड़ रही है, कहीं उलझन में न फंस जाऊं। इकिडो ने सुना, उसने कहा कोई बात नहीं, उसने झट से अपना हाथ का सहारा दिया और हाथ का सहारा देते हुए महिला को उठने में मदद की। उसने कहा कि आप मेरा कंधा पकड़ लें और मेरे कंधे के सहारे आप अगले गांव तक आराम से चल सकती हैं। इकिडो के साथ महिला निकल पड़ी। रास्ते में अनेक दफा तानजैन ने मुड़कर के देखा कि आज इकिडो ने उचित नहीं किया। एक महिला को छुआ, जान बूझ कर छुआ, अपने कंधे का सहारा दिया और इस गांव से ठेठ गांव तक लेकर के गया। कोई गांव वाले देख लेंगे तो भी उचित नहीं होगा। पर रास्ते में तो उसने कुछ बोलना उचित न समझा। रात के वक्त जब दोनों साथ साथ एक ही कमरे में बैठे थे कि तभी तानजैन ने इकिडो से कहा कि इकिडो, आज तुमने मर्यादा का उल्लंघन किया, आज तूने उचित नहीं किया। इकिडो ने पूछा कि मैंने ऐसा क्या कर डाला कि जिससे कि मर्यादा का अतिक्रमण हुआ या मैंने कोई अनुचित कर डाला। तानजैन ने वही क्रोध भरा चेहरा लिए हुए इकिडो से कहा कि आज तूने महिला को छुआ, जानबूझकर छुआ, कंधे का सहारा दिया, वो गिर रही थी तो तूने उसको अपनी गोद में भी उठा लिया और दो चार तरह की इस तरह की टिप्पणियां कस दी। तो ये सुनकर के इकिडो हंसने लगा और कहने लगा, ओ तो तुम उस महिला की बात कर रहे हो, ओ तो तुम उस महिला की बात कर रहे हो, अरे मैं तो उसको वहीं पर ही छोड़कर आ गया था, क्या तू यहां तक साथ लेकर आया है? मैं तो उस महिला को वहीं छोड़कर आ गया था, क्या तू यहां तक अपने साथ लेकर आया है? बोले मैं कहां लेकर आया? बोले कि मैंने तो उसको तन से छुआ था और वहीं छोड़कर आ गया था, लेकिन तू अपने मन में यहां तक ढोकर लेकर आया है, इसलिए अगर प्रायश्चित करना है तो तू पहले कर ले। इकिडो और तानजैन के संवाद हुए होंगे, एक दूसरे को जो कुछ कहना रहा होगा कहा होगा, लेकिन जब हम लोग ध्यान सूत्र के जरिए आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान की चर्चा कर रहे हैं तो हमें भली भांति इस कहानी के मर्म को समझना चाहिए और कहानी को अपने आप पर ढालते हुए ये देखना चाहिए कि कहीं हम लोग तानजैन तो नहीं हैं। हम लोगों को ये अपनी समीक्षा करनी चाहिए कि हम लोग तानजैन हैं या इकिडो हैं। एक सहज मार्ग पर चलने वाला व्यक्ति जिसने महिला को छू भी लिया, गोद में भी उठा लिया और इस तरह से आगे बढ़ गया, लेकिन वो मुक्त था, मुक्त है और मुक्त बना रहा। तानसेन, जो कि नियम, कायदे, कानून, ये नहीं करना, वो नहीं करना, माना कि वो कायदे कानून के हिसाब से ठीक था, लेकिन सांझ तक या रात तक भी उस महिला के बारे में अपने दिमाग में कोई भी प्रतिक्रिया लिए हुए वो बैठा रहा, इसी का नाम है आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान। अपने दिमाग में, अपने मन में किसी भी तरह की उधेड़ बुन अगर हमारे दिमाग में बनी हुई रहती है तो वही उधेड़ बुन आर्त ध्यान कहलाती है। जरूरी नहीं है कि व्यक्ति हिंसा करे ही, झूठ बोले, कि चोरी करे, कि परिग्रह करे, कि भोगेच्छा अपने मन में रखे, ये कोई जरूरी नहीं है। पर अगर इनमें से किसी भी बिंदु को लेकर के हमारे दिमाग में ऊहापोह की स्थिति रहती है, हम घंटा, दो घंटा, पांच घंटे तक उसकी उधेड़ बुन अपने मन में लगाए रखते हैं, तो यही स्थिति व्यक्ति की आर्त ध्यान या रौद्र ध्यान कहलाती है। सारी समस्या आदमी के अपने मन की है। आज की तारीख में जितनी भी बीमारियां फैली हुई हैं वे तन के कारण कम हैं और मन के कारण ज्यादा हैं। सौ में से सत्तर प्रतिशत बीमार आदमी तो मन के कारण हैं। यदि व्यक्ति का मन चिंतातुर है, यदि व्यक्ति का मन तनावग्रस्त है, डिप्रेशन में है, तो व्यक्ति के तन पर उसका असर आता ही आता है। आखिर व्यक्ति का तन तो मन का अनुयायी है, जैसा मन में होता है वैसा तन में आता है। ये मत समझे कि मेनका ने कभी विश्वामित्र को विचलित किया होगा। हकीकत यह है, मेनका, उर्वशी, ये सब तो एक निमित्त बनती है। वास्तविकता यह है कि इंसान के मन में अगर कमजोरी है तो इंसान का तन प्रभावित होता है, और मन में ही अगर दुर्बलता नहीं है तो दुनिया की कोई ताकत इंसान के तन को कभी भी दुर्बल नहीं बना सकती। मूल बीमारी आज की मन की है, वर्तमान समस्या मन की है। अगर कोई व्यक्ति युवावस्था में है पर मन उसका कमजोर हो गया तो युवावस्था में भी बूढ़ा हो गया। पर अगर किसी व्यक्ति का मन, वो बूढ़ा है आदमी, पर मन अभी भी अगर ऊर्जावान बना हुआ है तो वो व्यक्ति युवा ही कहलाएगा। मन कमजोर आदमी कमजोर, मन दुरुस्त आदमी दुरुस्त। देखो ना, जैसे कि दादाजी को देख लो, ये इधर बैठे हैं, छियासी सत्यासी साल के हैं, पर सत्यासी साल की उम्र में भी अपने कपड़े खुद धोते हैं, अपना काम स्वयं करते हैं।
सत्यासी वर्ष की उम्र में भी अपने सारे काम खुद करते हैं और अभी भी क्रियाशील जीवन जीना पसंद करते हैं। ये सब कैसे संभव है? व्यक्ति का मन अगर मजबूत है तो इंसान की किस्मत उसकी मुट्ठी में होती है। इंसान का मन अगर मजबूत है तो व्यक्ति का तन अपने आप उसका सहयोगी बन जाता है। और मन ही अगर बूढ़ा कर बैठे तो तो सौ सौ तरह की बीमारियां आदमी को आकर के घेर लिया करती है। इसलिए हमें अपने मन को कभी भी कमजोर नहीं होने देना चाहिए, मन को कभी भी पंगु नहीं होने देना चाहिए। अपन लोगों ने ये तो सुना है कि इंसान का मन चंचल होता है, इंसान का मन क्रियाशील होता है, लेकिन हमें यह भी बोध रखना चाहिए कि इंसान का मन शक्तिशाली भी हुआ करता है। मन एवं मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयोः, मन ही बंधन का कारण है और मन ही मोक्ष का कारण है। गीता में भगवान कृष्ण ने कहा है, जब अर्जुन ने पूछा था कि हे भगवान, ये मन तो हमारा इतना चंचल है, आखिर हम अपने मन के द्वारा ईश्वरीय शक्ति की प्राप्ति कैसे कर सकते हैं? तब श्री भगवान अर्जुन से कहते हैं, ओ मेरे पार्थ, जो मन इतना चंचल है, यदि वही मन इंसान का एकाग्र हो जाए तो यही मन परमात्मा प्राप्ति में सहायक बन जाया करता है। केवल मन को सही दिशा देने की जरूरत है। मन को केवल सही दिशा देने की जरूरत है। जो हमारा मन आर्त ध्यान में उलझा है, रौद्र ध्यान में उलझा है, केवल उसकी दिशा बदलने की जरूरत है। आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान पर चर्चा अपन लोगों ने इसलिए की, या ज्ञानी लोग चर्चा इसलिए करते हैं ताकि अनेक दफा ऐसा होता है कि हम लोग सही रास्ते पर चल रहे होते हैं, पर हमारा मन वो हमें छोड़ता नहीं है और हमारा मन हमें अपने घेरे में लेकर के आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान करवा लेता है। तो एक सही रास्ते पर चलने वाले व्यक्ति के मन में तनाव हो, अवसाद हो, चिंता हो, ये उसका स्वास्थ्य नहीं कहा जाएगा। तन और मन दोनों स्वस्थ होने चाहिए। तो स्वस्थ तभी हो पाएंगे जब हम लोग अपने मन को गलत चिंतन, दूषित चिंतन, अपवित्र चिंतन से अपने आप को बचा करके रखेंगे। कभी भगवान महावीर के सामने राजा श्रेणिक ने जाकर के एक प्रश्न किया था कि भगवान, मैं बहुत धार्मिक जीवन जीता हूं, लेकिन आपने मेरे लिए भविष्यवाणी की है कि तूने अपने जीवन में इतने पाप बटोर लिए थे अति जीवन में कि तू मरकर के नरक में जाएगा।
तो क्या कोई तरीका हो सकता है कि मेरी नरक टल सके? बोले हाँ तरीके तो हैं, लेकिन बहुत कठिन हैं। बोले मैं तरीका अपनाऊंगा, आप बताइए तो सही, मार्गदर्शन तो दीजिए। तब कहते हैं कि भगवान महावीर ने उसे जो जो उपाय बताए थे उनमें से एक उपाय यह था कि महावीर ने कहा था कि तुम्हारे यहाँ पर काल कौशिक कसाई रहता है, उस वो कसाई रोजाना 500 भैंसों को मारता है, यदि एक दिन भी वो भैंसों को न मारे तो तुम्हारी नरक टल जाएगी। राजा श्रेणिक ने कहा भगवान ये तो आपने बहुत सीधा सरल उपाय बता दिया, ये प्रजा मेरी है, मैं जैसा चाहूं वैसा उनको वैसा कर सकता हूं। अपने सैनिकों को आदेश दिया कि उस कसाई को पकड़ कर ले आओ। पकड़ कर ला दिया गया। बोले कि अंधेरे कुएं में डाल दो। अंधेरे कुएं में डाल दिया गया। अगले दिन सुबह वो भगवान के पास पहुंचा, बड़ा प्रसन्न होकर कि भगवान मेरी नरकें तो टल गई। बोले भाई कैसे टल गई? बोले आपने ही कहा था कि काल कौशिक कसाई अगर एक दिन के लिए भी जो रोजाना वो 500 भैंसों को मारता है, अगर एक दिन के लिए भी ना मारे तो मेरी नरक टल जाएगी। भगवान मैंने ऐसा कर दिया, कल वो एक भी भैंसे को न मार पाया। भगवान ने कहा वत्स, क्रिया महत्वपूर्ण नहीं है, मन की प्रवृत्तियां महत्वपूर्ण हैं। बोले क्यों, क्या हुआ भगवान? तब कहते हैं भगवान ने कहा कि उसने मिट्टी के अंधेरे कुएं में गिरा था, अंधेरे कुएं की गीली मिट्टी में से ही उसने भैंसे बनाए और 500 भैंसों के पाड़ों को उसने वहीं पर ही हाथों से ही तोड़ तोड़ के एक एक को मारता रहा कि मेरा नियम नहीं टूटना चाहिए, मैंने अपने पिता को वचन दे रखा है कि मैं रोजाना 500 भैंसों को मारूंगा, तो क्या हुआ, वो भैंसे ना सही तो मिट्टी के भैंसे ही मार दूं, लेकिन मारूंगा अवश्य। तब कहते हैं श्रेणिक वहां जाता है, देखता है मिट्टी के छोटे छोटे खिलौने जैसे भैंसे या पाड़े वहां पड़े हैं, उनकी गर्दनें टूटी हुई हैं। तब राजा श्रेणिक को ये बात समझ में आ जाती है कि आदमी की मन ही, आदमी के मन की प्रवृत्तियां ही प्रधान प्रवृत्तियां कही जाएंगी। तो चूंकि अपन सब लोग कोई ध्यान मार्ग पर चलने वाले हैं, कोई सामायिक करने वाले हैं, कोई प्रतिक्रमण करने वाले हैं, कोई पूजा पाठ करने वाले हैं, कुल मिलाकर के अपन सभी लोग अच्छा जीवन जीने वाले हैं। लेकिन अच्छा जीवन जीने के बावजूद अपने मन में कभी व्याधि के कारण पीड़ा हो सकती है, कभी अनिष्ट की प्राप्ति हो गई या इष्ट का वियोग हो गया, इसके कारण हमारे दिमाग में उथल-पुथल चल सकती है, या कभी भोग से जुड़ी हुई कोई प्रवृत्ति उठ गई और उसके कारण हमारे मन में उधेड़बुन चल सकती है।
तो इस तरह से हमारे दिमाग में, हमारे मन में कभी हिंसा जनित, कभी असत्य से जुड़ा हुआ, कभी कोई चोरी से जुड़ा हुआ, कभी कोई संग्रह परिग्रह से जुड़ा हुआ, वस्तु, जमीन, जायदाद से जुड़ा हुआ कोई भी पहलू अपन लोगों के दिमाग में उठ सकता है और उठने के बाद उसका तूफान, उसकी आंधी, उसका घेरा अपन सब लोगों को घेर सकता है। इसीलिए आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान की पहले चर्चा की गई, क्योंकि आज हम जिस ध्यान की चर्चा करेंगे वो ध्यान है धर्म ध्यान। उस धर्म ध्यान के पवित्र पथ पर चलने वाले व्यक्ति को आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान आकर कभी घेर सकता है, तो ये घेरे हमें न घेरे, हम इनके चंगुल में कहीं न फंस जाएं, इसलिए भगवान ने पहले इन दो अशुभ ध्यानों की हमारे सामने चर्चा कर दी। और ज्ञानी जन जब हमें बता रहे हैं कि इन दो अशुभ ध्यानों से बचना चाहिए, तो हम इनसे बचें और फिर हम लोग धर्म ध्यान के पवित्र पथ को समझें। ध्यान सूत्र का आज का मंगल सूत्र है, जिसके भाव ये हैं: शुभ ध्यान साधक को भावना, देश, काल तथा आसन विशेष, आसन विशेष, आलंबन, क्रम, ध्येय, ध्याता, अनुप्रेक्षा, लेश्या, लिंग और फल को जानकर धर्म ध्यान में तत्पर होना चाहिए। कई तरह की चीज़ों को हमें बोध रखना चाहिए। अब एक एक चीज़ अपन स्पष्ट करेंगे। धर्म ध्यान का अभ्यास करने के पश्चात उसे शुक्ल ध्यान में संलग्न होना चाहिए। अब हम लोग थोड़ा सा विस्तार लेते हुए धर्म ध्यान के पहलू को समझेंगे कि एक साधक को भावना, देश यानी स्थान, काल यानी समय, तो किस समय ध्यान करना चाहिए, किस क्षेत्र में ध्यान करना चाहिए, किस आसन में बैठकर ध्यान करना चाहिए, ध्यान के दौरान उसको किस चीज़ का आलंबन लेना चाहिए, ध्यान का क्या क्रम होना चाहिए, उसका ध्येय क्या होना चाहिए, ध्याता कौन है, उसकी अनुप्रेक्षाएं किस तरह की रहनी चाहिए, लेश्या कैसी होनी चाहिए, लिंग और उस ध्यान का फल क्या हो सकता है, इन सब चीज़ों को जानकर उसे ध्यान करना चाहिए। धर्म ध्यान की तरह प्रवृत्त होना चाहिए। एक एक चीज़ को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। पहला बिंदु है भावना। भगवान कहते हैं कि जिसने भावनाओं के माध्यम से ध्यान का पहले अभ्यास किया है वह ध्यान करने की योग्यता प्राप्त कर लेता है। भावनाएं चार प्रकार की होती हैं: ज्ञान भावना, दर्शन भावना, चरित्र भावना और वैराग्य भावना।
ध्यान करने वाले साधक को प्रत्येक चीज का, ध्यान से जुड़े हुए प्रत्येक चीज का ज्ञान होना चाहिए। जो भी पहलू होते हैं उससे जुड़ा हुआ वो हर पहलू का हमें ज्ञान, समझ, जानकारी पूरी पूरी होनी चाहिए, ताकि कब कहाँ किस क्रम को जोड़ना है उसका उसे बोध रहे। जैसे एक ज्योतिष विद्या को जानने वाले व्यक्ति को ग्रह, गोचर, नक्षत्र, जन्म कुंडली, चंद्रमा, राशि, सभी चीजों का पूरा पूरा ज्ञान होना चाहिए। वैसे ही एक ध्यान करने वाले साधक को भी इन सब चीजों का भली भांति ज्ञान होना चाहिए। तो जब इन सब चीजों का हम लोग चिंतन कर रहे हैं, मनन कर रहे हैं, इसके प्रकाश में अपनी आत्मा को, अपने आप को ले जा रहे हैं, तो भगवान कहते हैं कि शुभ ध्यान करने वाले साधक को सबसे पहले भावनाओं का ज्ञान होना चाहिए। सामान्य तौर पर भावनाएँ कहलाती हैं मैत्री, प्रमोद, करुणा और माध्यस्थ। मैत्री अर्थात प्राणी मात्र के प्रति मेरा मित्र भाव है, यह भावना उसके भीतर हो। प्रमोद अर्थात विपरीत परिस्थिति आ जाने पर भी मैं अपने चित्त को प्रसन्न रखूँगा। क्या चीज? विपरीत परिस्थिति आ जाने पर भी मैं अपने आप को प्रसन्न रखूँगा, मैं अपनी प्रसन्नता को गिरवी नहीं रहने दूँगा किसी भी स्थिति में। कोई क्रोध करे, कोई मुझे भला बुरा कहे, पर मैं अपने आप में प्रसन्न रहूँगा। कोई भले ही मुझे जहर पिला दे, लेकिन मैं अपनी तरफ से औरों को शरबत ही पिलाऊँगा। तो मैत्री, प्राणी मात्र के प्रति मित्र भाव, हर साधक को विश्वमित्र होना चाहिए। क्या होना चाहिए? विश्वमित्र, प्राणी मात्र के प्रति मित्रता का भाव। एक साधक की पहली कसौटी यही है कि मेरा किसी से कोई वैर विरोध नहीं है, मैं सबका मित्र हूँ। मैं अपनी जिंदगी में कभी किसी की निंदा नहीं करूँगा, आलोचना नहीं करूँगा, क्योंकि निंदा और आलोचना करना भी आर्त ध्यान में भी आएगा, वैर विरोध भी बढ़ेगा, भावनाएँ हमारी अशुद्ध हो जाएँगी। जानबूझ करके जा जा करके जब अपन किसी को छेड़ेंगे तो क्या होगा? अगला भी चढ़ेगा। तो चढ़ेगा तो अपनी तरफ से पहला एक साधक क्या होना चाहिए? विश्वमित्र। एक साधक क्या होना चाहिए? विश्वमित्र। साधक के कुछ विशेषण होने चाहिए और उनमें पहला विशेषण है कि वो विश्वमित्र है। अपन सारे लोग विश्वमित्र हैं।
लोग लिखते हैं, अनेक संत लोग लिखते हैं कि राष्ट्र संत, भाई संत कोई राष्ट्र संत थोड़ी होता है, संत तो विश्व संत होता है। वो कोई एक राष्ट्र का भला करने के लिए अपने कदम थोड़ी बढ़ा रहा है, अपनी ज्ञानमयी वाणी का उपयोग थोड़ी कर रहा है केवल एक राष्ट्र का भला करने के लिए। राष्ट्र तो व्यक्ति विशेष का हो सकता है, जिस मिट्टी पर तुमने जन्म लिया वो राष्ट्र हो सकता है, लेकिन जब कोई व्यक्ति संत बनता है तो संत बनते समय वो जैसे गृहस्थी का त्याग करता है, माता पिता का त्याग करता है, कुल और परिवार का त्याग करता है, वैसे ही एक संत देश, उसकी मर्यादा, उसकी व्यवस्थाओं का भी वो त्याग कर देता है। देश का नागरिक ये तो नए युग की देन है। बाकी पहले तो व्यक्ति किसी एक देश का नागरिक नहीं होता था। भारत का व्यक्ति अरब जाता था, अरब का व्यक्ति भारत आता था, व्यापार करने के लिए आते थे, लोग आराम से रहते थे, राजा की आज्ञा ले लेते और रहने लग जाते थे पहले तो। अब थोड़ी व्यवस्थाएं बदल गई हैं, इसलिए नागरिकता होनी ज़रूरी है या वीजा पासपोर्ट होना ज़रूरी है, ये सब व्यवस्थाएं नए नियम लागू हुए हैं। खैर जो भी हो, संत तो विश्व संत होता है, वो सारे प्राणी मात्र के कल्याण के लिए प्रयत्नशील होता है। तो इसलिए पहला क्या है, पहला भाव क्या, पहली भावना क्या है? मित्रता। मैं विश्व मित्र हूं। हर साधक को शांति दूत होना चाहिए, हर संत को शांति दूत होना चाहिए, क्योंकि वो प्रबुद्ध और उपशांत होकर प्राणी मात्र को शांति का पैगाम देता है, प्राणी मात्र के लिए शांति का व्यवस्थापन समर्पित करता है, प्राणी मात्र के लिए शांति का संदेश देता है कि विश्व में शांति हो, विश्व भ्रातृत्व, विश्व प्रेम, विश्व शांति, विश्व मित्रता, यही सब तो संत की देन है। और यही सब तो एक संत अपने सारे शिष्यों को बनाना चाहता है। एक संत जो अपने पंथ का अनुयायी बनाना चाहता है तो ठीक है, वो डबरे वाला था खुद भी और डबरों में ही लाला कर लोगों को बिठा रहा है, खुद भी कुएं का मेंढक और दूसरों को भी कुएं का मेंढक बना रहा है। संत तो सागर की तरह होता है जो खुद भी विराट होता है और अपनी ओर से दुनिया को भी विराटता का पैगाम देता है। तो मैत्री, प्रमोद, विपरीत परिस्थिति आने पर भी मैं प्रसन्न रहूंगा, विपरीत परिस्थिति आने पर मैं विचलित नहीं होऊंगा, क्योंकि परिस्थितियां सदा एक सी नहीं रहती। प्रकृति का धर्म क्या है? परिवर्तनशीलता। यहाँ सब कुछ बदलता है, आज अनुकूल है, कल वहीं पर ही प्रतिकूल भी हो जाएगा। तो ये प्रकृति की व्यवस्था है कि यहाँ पर एक जैसी परिस्थिति नहीं रहती। जब तय है कि एक जैसी परिस्थिति नहीं रहती तो संत तो हमेशा प्रसन्न ही रहने वाला होता है। कहते हैं एक संत के पास एक व्यक्ति पहुंचा और जाकर कहने लगा, ए महाराज, हुक्का वुक्का कुछ है पीने के लिए, चीलम विलम कुछ है?
संत ने कहा, नहीं भाई, हम लोग चीलम विलम नहीं पीते। और उसने गालियां ठोकनी शुरू कर दी। है साला काहे का संत है, सिद्ध बना हुआ घूमता है, चीलम भी नहीं रखता, काहे का संत है। और अनर्गल बोलने लगा, गाली गलौज करने लगा। संत अपने शांत रहा। थोड़ी देर के बाद जब युवक थोड़ा ठंडा पड़ गया तो एक कोने में जाकर बैठ गया और जैसे ही जाकर बैठा, संत अपनी कुटिया में गया और एक प्याला शरबत उसके लिए बनाकर लाया और कहा, लो भाई, थोड़ा शरबत पी लो, तुम्हारा दिमाग ठंडा हो जाएगा। थोड़ा सा शरबत पी लो, तुम्हारा दिमाग ठंडा हो जाएगा। जो विपरीत परिस्थिति आ जाने पर भी शांति दूत बना हुआ रहता है, उसी का नाम संत है। जो विपरीत परिस्थिति आ जाने पर भी शांति दूत बना हुआ रहता है, वही व्यक्ति संत है। संत के लिए संत से बड़ा विशेषण और कोई होता ही नहीं है। लोग गैले हैं जो कोई तो आचार्य बनने की होड़ में लगे हैं, कोई उपाध्याय बनने की होड़ में लगे हैं, और पता नहीं गणी और पन्यास, पता नहीं कौन कौन से पद पर लगे हुए हैं। संत से बढ़कर कोई पद होता ही नहीं है। संत में हजार अर्थ समाये हैं, लेकिन आचार्य में, उपाध्याय में, गणी या पन्यास में दो, दस, बीस अर्थ ही समाये होंगे, पर संत में तो सारे विश्व की सभ्यता समाई हुई है, सारे विश्व की संस्कृतियां समाविष्ट हैं। संसार का सबसे पवित्र शब्द है और वो है संत। जब मदर टेरेसा को पूरे विश्व के लोगों ने सेंट बनाने की कोशिश की, संत बनाने की कोशिश की, तो उनके मुख्य पादरियों ने एक बार आपत्ति उठा दी थी कि मदर टेरेसा को संत नहीं कहा जा सकता, मदर कहना सरल है, मदर कह सकते हो लेकिन संत नहीं कह सकते। और जब कहते हैं कि आखिर में जब ये निर्णय हो गया और मदर टेरेसा को संत की उपाधि दी गई, तो पूरे विश्व में मदर टेरेसा के अनुयायियों ने जो जश्न मनाया कि अब हमारी मदर टेरेसा संत बन गई है, यानी कि अपन समझ सकते हैं कि संत शब्द कितना महिमापूर्ण है। अगर अपन में से कोई भी व्यक्ति संत है तो उस संत शब्द पर उसे गौरव करना चाहिए कि ईश्वर की महती कृपा, उसने मुझे संत बनाया, संन्यास का जीवन दिया। मैत्री, प्रमोद, करुणा, प्राणी मात्र के प्रति दया, प्राणी मात्र के प्रति मुक्ति की भावना, महाकरुणाशील होना चाहिए व्यक्ति को। हमसे किसी जीव की हत्या ना हो, हिंसा ना हो, केवल इतना ही नहीं, वरन हमसे हर जीव को मदद मिले। अगर हमारे कारण किसी को भी जीवन मिल सकता है, जीवन मिले। हर व्यक्ति को इतना महाकरुणाशील हो जाना चाहिए कि मेरी वजह से अगर किसी को कोई भी मदद मिल सकती है तो मिल जाए। अभी कुछ दिन पहले की बात है, पथमेड़ा गौशाला के अध्यक्ष अपने खास प्रिय व्यक्ति हैं अशोक जी कोठारी, तो हमारे पास बैठे थे और कह रहे थे कि राजस्थान की सारी गौशालाओं को घास भिजवाने की व्यवस्था करवा रहा हूं।
तो लोगों ने उनसे पूछा कि इतनी घास की व्यवस्था हो जाएगी? उसने कहा वापस जवाब में उस अशोक जी कोठारी ने कि जब तक मेरे पास खाने के लिए रोटी है तब तक गाय के लिए घास की व्यवस्था हो जाएगी, और अगर मेरे पास ही रोटी नहीं होगी खाने की तो इसका मतलब मेरे पास अब गायों को भी खिलाने की रोटी नहीं है। अगर मुझे आधी रोटी खानी पड़ी तो मैं आधी रोटी खा लूँगा, लेकिन किसी भी गाय को भूखे नहीं मरने दूंगा। ये क्या है? ये महाकरुणा है, ये विश्व प्रेम है, ये यही है महाकरुणा कि इस तरह के हमारे हृदय में दयापूर्ण, मित्रतापूर्ण, प्रेमपूर्ण, करुणापूर्ण ये जो तत्व उभर कर आते हैं, यही है महाकरुणा। बुद्ध को जब निर्वाण की स्थिति आई थी, निर्वाण का दिवस आया तो देवता लेने के लिए आए, तो उस समय बुद्ध ने यह कहते हुए निर्वाण पद पाने से इनकार कर दिया था कि अगर ए देवताओं तुम मुझे महानिर्वाण पद तक ले जाना चाहते हो तो पहले मेरे साथ ये हजारों हजार जो दुखी लोग हैं, तुम लोग पहले उनके निर्वाण की मुक्ति की व्यवस्था करो, उसके बाद मेरे महानिर्वाण की सोचना। यह है महाकरुणा, अर्थात अपनी ओर से प्राणी मात्र के भला के लिए सोचना। स्वार्थी कौन? जो लाभ के लिए सोचता है। परमार्थी कौन? जो लाभ को उल्टा करके भले के लिए सोचता है। लाभ शब्द का ही उल्टा कर डालो तो बन जाता है भला। तो जो केवल अपने स्वार्थ के लिए सोचता है वो लाभ के बारे में सोचता है, लेकिन जो परमार्थ करता है वो लाभ को उल्टा करके भलाई के लिए सोचता है, औरों का कल्याण मुझे मेरे द्वारा कैसे हो जाए, ये बात महत्वपूर्ण हुई। तो तीसरा है करुणा और चौथा है माध्यस्थ भाव, अर्थात मेरे जीवन में अनुकूल या प्रतिकूल चाहे जैसी परिस्थिति बन जाए, लेकिन मैं मध्यस्थ रहूंगा, तटस्थ रहूंगा, साक्षी रहूंगा, अपने आप को उन परिस्थितियों से प्रभावित नहीं करूंगा। यह कहलाता है मध्यस्थ। मध्यस्थ व्यक्ति, जैसे कोई झगड़ा भी होता है, बोले कि इस व्यक्ति को हम मध्यस्थ बनाते हैं, ये हमारा समाधान कर देगा। मध्यस्थ अर्थात वो व्यक्ति अन्याय नहीं करेगा, वो तटस्थ रहेगा और जो सही है उसका निर्णय वो करके बता देगा। तो एक साधक के लिए मैत्री, प्रमोद, करुणा और माध्यस्थ या उपेक्षा भाव, दोनों ही शब्द कहलाते हैं, माध्यस्थ या उपेक्षा। उपेक्षा यानी हमने उसके प्रति उदासीनता बरती। तो ये एक साधक के लिए भी चार भावनाएं हैं, प्राणी मात्र के लिए चार भावनाएं हैं। कोई भी व्यक्ति इन चार भावनाओं को भाएगा, इन चार भावनाओं को जिएगा, वह व्यक्ति निश्चित तौर पर धर्म की दृष्टि से अपना ग्राफ ऊपर उठाने में सफल होगा। वो आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान से बचने में सफल होगा।
चूंकि महावीर एक गहन ध्यान साधक व्यक्ति रहे, महावीर अनुत्तर योगी रहे, जितनी गहराई से उन्होंने ध्यान को जिया होगा शायद संसार में उतने गहनता के साथ ध्यान को जीने वाले लोग ही कम हुए होंगे। लगातार साढ़े बारह वर्ष तक महावीर ध्यान ही ध्यान में डूबे रहे, परम एकांत, परम मौन और परम ध्यान। महावीर ने तीन चीजें अपनाई, परम ध्यान, परम मौन, परम एकांत, और चौथी जिस चीज को अपनाया था वो था परम सहिष्णुता, परम सहनशीलता। जो भी मुझे सहन करना पड़ेगा मैं सहन करूंगा, लेकिन अपने परम पद को, निर्वाण पद को, मोक्ष पद को, केवल ज्ञान के पद को प्राप्त करके ही रहूंगा। चूंकि उन्होंने ध्यान की बारीकियों को हर तरह से जिया, इसलिए वो मैत्री, प्रमोद, करुणा और माध्यस्थ की जो चार भावनाएं, उससे और हमें आगे बढ़ाते हुए नई चार भावनाएं दे रहे हैं और कहते हैं ज्ञान भावना, दर्शन भावना, चारित्र भावना और वैराग्य भावना। ये चार भावनाएं हैं। जैसा कि उत्तराध्ययन सूत्र में स्वयं श्री भगवान कहते हैं, नाणेन जाणई भावे, ज्ञान के द्वारा व्यक्ति जानता है, दंसनेन या सद्दहे, दर्शन के द्वारा व्यक्ति श्रद्धा करता है, चरित्रेण निगृहाई, चरित्र के द्वारा निरोध करता है, निग्रह करता है, तवेण परिशुद्धई, तप के द्वारा परिशुद्ध होता है, व्यक्ति की आत्मा निर्मल होती है। ज्ञान भावना, दर्शन भावना, चरित्र भावना और वैराग्य भावना। इसको हम चाहे तो यूं भी कह सकते हैं, ज्ञान की निर्मलता, दृष्टि की निर्मलता, चारित्र की निर्मलता और वैराग्य की निर्मलता। ये चार भावनाएं एक तरह से चार चरण हो गए हमारी साधना के लिए कि अगर हमारा ज्ञान निर्मल है, हमारी दृष्टि निर्मल है, हमारा चारित्र निर्मल है, हमारा वैराग्य निर्मल है, तो ये चार तत्व अगर किसी के पास हैं, वो व्यक्ति निश्चित तौर पर धर्म ध्यान के पवित्र मार्ग पर आगे बढ़ने में सफल होगा और वो व्यक्ति आज नहीं तो कल शुक्ल ध्यान का स्वामी बनेगा। किसका स्वामी बनेगा? शुक्ल ध्यान। ध्यान की पराकाष्ठा, शुक्ल यानी श्वेत, श्वेत शुक्ल यानी परम निर्मल। तो उस परम निर्मल अवस्था को प्राप्त करेगा जो व्यक्ति धर्म ध्यान के मार्ग पर चलेगा और इन चार भावनाओं को, इन चार निर्मलताओं को अपने जीवन के साथ जोड़ेगा। पहला क्या है? ज्ञान भावना, ज्ञान की निर्मलता।
ये क्यों जरूरी है? क्योंकि हमारा मन आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान में किसी भी क्षण उलझ सकता है। तो हमारे मन पर अंकुश लगाने का तरीका क्या? हमारे मन को डाइवर्ट, मन को परिवर्तित करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? कौन सा वो साधन है जिसके द्वारा हम अपने मन की दिशा को बदलेंगे? तो कहते हैं कि बुद्धि के द्वारा मन पर अंकुश लगाओ। मन पर किसके द्वारा अंकुश लगाओ? बुद्धि के द्वारा। बुद्धि योग राजयोग कहलाता है। बुद्धि योग राजयोग कहलाता है। गीता में कृष्ण ने जिसे राजयोग कहा है वो वास्तव में ज्ञान योग है, वो बुद्धि योग है। इसीलिए तो गीता के कृष्ण ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग, अनासक्ति योग की बात करते हैं। कुल मिलाकर ये सब शब्द बदल रहे हैं या थोड़ी परंपराओं का भेद हो रहा है, पर मूल तत्व एक ही है, यह ध्यान रखिएगा। वो उधर कह देते हैं ज्ञान योग, इधर कह देते हैं ज्ञान भावना। ठीक है, उन्होंने कह दिया भक्ति योग, इधर इन्होंने कह दिया चारित्र योग, चारित्र भावना। उधर वो कहते हैं अनासक्ति योग, इधर कहते हैं वैराग्य भावना। ये एक दो शब्द आगे पीछे कर दिए जाते हैं, लेकिन मूलतः परम सत्य तक जाने का मार्ग एक ही है। शब्दों का थोड़ा बहुत फर्क पड़ जाता है। ज्योति में कहीं कोई फर्क नहीं है, सारा फर्क दियों में है। दियों से ऊपर उठ जाओ तो कहीं कोई फर्क नजर ही नहीं आएगा। जैसे कबूतर कभी मस्जिद पर भी गुनगुना लेते हैं और कभी मस्जिद पर बैठकर, मंदिर और मस्जिद का फर्क वो नहीं करते। कभी मंदिर पर भी गुटर गूं कर लेते हैं और कभी मस्जिद पर, कभी चर्च पर भी बैठ जाते हैं और कभी गुरुद्वारे पर भी। उनको तो मस्ती लेनी है, कहीं भी बैठ के कर लेंगे। सारा बैठक खाना है, चाहे मंदिर हो चाहे मस्जिद हो। कबूतरों के लिए कोई फर्क नहीं है। और जिस व्यक्ति ने अपने आप को इन पंथ दायरों से ऊपर उठा लिया है उसके लिए मंदिर भी आदरणीय है, मस्जिद भी आदरणीय है, गुरुद्वारा और चर्च भी उसके लिए आदरणीय है। उसके लिए कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं है। पहला पद है, पहली भावना है और वो है ज्ञान भावना। ज्ञान के द्वारा अपने मन को नियंत्रित करो, ज्ञान के द्वारा अपने मन को निर्मल करो, ज्ञान के द्वारा अपने मन की दिशा बदलो। अगर कोई भी व्यक्ति रोजाना स्वाध्याय करेगा, प्रत्येक व्यक्ति को रोजाना एक घड़ी, दो घड़ी, चार घड़ी नहीं होता है तो आधा घड़ी ही सही, लेकिन रोजाना स्वाध्याय जरूर करना चाहिए। अच्छी किताबें जरूर पढ़नी चाहिए। कौन सी किताबें पढ़ी जाए? वो किताबें नहीं कि जिन किताबों को पढ़ने से मनोरंजन होता हो, वो किताबें पढ़ी जाए कि जिन किताबों को पढ़ने से हमारा आत्मज्ञान का मार्ग और पुष्ट हो।
कौन सी किताबें पढ़ी जाए? कि जिन किताबों को पढ़ने से हमारे आत्मज्ञान का, अध्यात्म ज्ञान का मार्ग और ज्यादा पुष्ट होता हो, उन किताबों को पढ़ा जाए। इसलिए धर्मशास्त्र पढ़ो, जिनमें आध्यात्मिक ज्ञान का रहस्य छिपा हुआ है, ऐसी किताबें पढ़ो। अष्टावक्र गीता पढ़ो, कुछ मिलेगा। गीता पढ़ो, कुछ मिलेगा। जिन सूत्र पढ़ो, कुछ मिलेगा। धम्मपद पढ़ो, कुछ मिलेगा, कि जिनसे कि हमारे धर्म ध्यान में भी बढ़ोतरी होगी, आध्यात्मिक ज्ञान में बढ़ोतरी होगी, ऐसे शास्त्र पढ़ो। अब ले दे के अगर कोई व्यक्ति उपन्यास लेकर बैठ जाएगा, कोई भी जासूसी उपन्यास, बोले मैं तो साहब किताबें रोजाना पढ़ता हूँ दो घंटा, लेकिन वो नील बट्टा नील है। परिणाम क्या निकल कर आया? कोई क्रिया महत्वपूर्ण नहीं होती, महत्वपूर्ण होता है उस क्रिया का परिणाम क्या आया। कोई भी क्रिया महत्वपूर्ण नहीं होती, क्रिया का परिणाम हम क्या निकाल कर ला पाए, ये बात महत्वपूर्ण है। हम पढ़े, चार घंटा पढ़ गए, पर पूछो भाई क्या पढ़ा, सब वो तो याद नहीं है, तो परिणाम के नाम पर शून्य। परीक्षाएँ क्यों करवाई जाती हैं? परीक्षा तो एक टेंशन है, एग्जामिनेशन तो एक टेंशन है, लेकिन फिर भी ये क्यों करवाई जाती है? ये इसलिए करवाई जाती है ताकि परिणाम क्या आया तुम्हारे पढ़ने का, ये तुम्हें पता चल सके, तुम्हें स्वयं को पता चल सके कि तुमने जो पढ़ाई की है वो 40% सक्सेस रही कि 60% रही कि 89% रही, कितने प्रतिशत सफलता मिली है तुम्हें तुम्हारी पढ़ाई में। इसके लिए एग्जामिनेशन करवाया जाता है, बाकी एग्जामिनेशन का अन्य कोई उपयोग नहीं है। तो परिणाम महत्वपूर्ण है कि क्या परिणाम आया, स्वाध्याय किया, अच्छी किताबें पढ़ी, परिणाम क्या आया। बुद्धि के द्वारा मन पर अंकुश लगाने के लिए हम अच्छी किताबें, अच्छे शास्त्र पढ़ते हैं। और अगर कोई भी व्यक्ति एक घंटा रोजाना अच्छी किताबें पढ़ेगा, तो मैं तो कहा करता हूं कि रोजाना एक घंटा पढ़ने वाला व्यक्ति पांच साल में पारंगत पंडित बन जाता है। कितने साल में? पांच साल में पारंगत पंडित बन जाता है। बस मनोयोग पूर्वक पढ़ो, दिन भर किताबें लेकर मत बैठो, किताबों के कीड़े भी मत बनो। जितना पढ़ा मनोयोग पूर्वक पढ़ा, जो पढ़ा वो बिल्कुल अंतर्मन की गहराई तक उतर गया, बुद्धि की गहराई तक उतर गया, हमारे लिए वो ज्ञान सम्यक ज्ञान बन गया। पहला है ज्ञान भावना। खुद ज्ञान प्राप्त करो, दूसरों की घटनाओं को देखकर ज्ञान अर्जित करो, चिंतन मनन करके ज्ञान अर्जित करो, स्वाध्याय करके ज्ञान अर्जित करो। जो हमसे ज्यादा ज्ञानी हैं उन ज्ञानी जनों के पास बैठकर ज्ञान अर्जित करो।
संत जीवन की चर्चा मैंने पहले कभी की है कि उसकी माँ ने संत जीवन को खत लिखा था और खत में यही लिखा था कि बेटा तेरा नाम बहुत फैल चुका है, तुम गांव-गांव नगर-नगर जाकर के अपने विद्वत्तापूर्ण प्रवचन देते हो, लोगों को आकर्षित करते हो, पर बेटा न तो नाम का कोई अंत है, न यश का कोई अंत है और न ही सूचनाओं का कोई अंत है। अगर तुम मेरे बेटे कहलाना चाहते हो तो जाओ पहले किसी मठ में जाकर, किसी मंदिर में जाकर, किसी श्राइन में जाकर के वहाँ एकांतवास करो और अपने वास्तविक सत्य का ज्ञान पहले प्राप्त करो। पहले अपने आप को जानो और जिस दिन तुम अपने आप को जान लो उस दिन के बाद दुनिया को आकर के उपदेश ठोकना, उसके बाद उपदेश देना। संत जीवन की माँ ने संत जीवन को खत लिखा। ये खत क्या है? ये खत अपने आप में एक शास्त्र है। ये खत अपने आप में उसके मन में जो महत्वाकांक्षाशील मन है, उस महत्वाकांक्षाशील मन को नई दिशा देकर उसको साधनाशील बनाने का यह एक तरीका है। तो पहली भावना ही है ज्ञान भावना कि हम हमेशा जानें, सोचें मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ, मुझे यहाँ से कहाँ जाना है, मैं किस दिशा से आया हूँ, किस विदिशा से आया हूँ, वापस मुझे यहाँ से कहाँ जाना है। व्यक्ति सोचे, चिंतन करे, मनन करे, ज्ञान भावना भाए कि क्या मेरा जन्म माता पिता से ही हुआ है या मेरे जन्म का और भी कोई हेतु है। माता पिता ने मुझे पैदा किया या वो मेरे जन्म के केवल माध्यम भर बने, उन्होंने पैदा किया या उनकी कोख मेरे जन्म में माध्यम बनी। मैं कहीं और से आया हूं इस लोक में और कहीं किसी और लोक में जाऊंगा, या यही पृथ्वी ग्रह ही मेरा संसार है, मेरे जन्म और मृत्यु का आधार है। तो व्यक्ति बैठकर सोचे, चिंतन मनन करे तो व्यक्ति ज्ञान भावना कैसे भाएगा? चिंतन मनन के द्वारा भाएगा, स्वाध्याय के द्वारा भाएगा, बड़े ज्ञानी जनों के पास बैठकर वो अपनी ज्ञान भावना भाएगा, अच्छे दिव्य संतों के सत्संग प्रवचन सुनकर वो अपनी ज्ञान भावना भाएगा, ध्यान में बैठकर वो अपनी ज्ञान भावना भाएगा। ज्ञानी कहते हैं ज्ञान भावना को भाने से व्यक्ति धर्म ध्यान की तरफ बढ़ता है, उसकी आत्मा, उसकी मनोदशा निर्मल होती है। जितना जितना हमारे पास ज्ञान का प्रकाश फैलता चला जाएगा, हम उतनी उतनी मात्रा में अपने मन को शुद्ध निर्मल करने में सफल होंगे। मन को ठीक करना महावीरों के लिए और महादेवों के लिए भी कठिन है भाई। मन को ठीक करना महावीरों और महादेवों के लिए भी कठिन है।
लेकिन फिर भी महादेवों ने इनको साधा है, महावीरों ने इनको साधा है। माना कि मन बंदर है, लेकिन बंदर फिर भी साधा जा सकता है। ये मन रूपी मन बंदर फिर भी साधा जा सकता है। तो साधने का तरीका क्या होगा? किसके द्वारा साधोगे? तो डमरू के द्वारा साधोगे, ढोलक के द्वारा साधोगे। वो ढोलक क्या होगी? वो ढोलक होगी ज्ञान भावना। बुद्धि के द्वारा हम अपने मन पर अंकुश करेंगे, बुद्धि के द्वारा अपने मन को समझाएंगे, अरे जीवड़ा काई करे रे, क्यों सोचे यूं। और हम तरीके कोई भी अपना सकते हैं, शब्द कोई भी उपयोग हो सकता है, लेकिन जैसे कि मेघ कुमार रात भर सोया था लेकिन सो न पाया। पहले दिन ही संन्यास लिया था, राजकुमार था, संन्यास लिया तो गुरु के पास और भी हजारों हजार शिष्य थे, तो जहां पर वो सोया था वो बिल्कुल गेट के करीब था, दरवाजे के करीब था। रात भर आने जाने वाले संतों की ठोकरों से वो तो सो ही ना पाया। उसने कहा कि ये संत बेटे, कल तक मैं संत नहीं बना था, तब तक तो मेरी खूब हाँ जी हाँ जी करते थे, अब मैं संत बन गया तो मुझे गेट के पास सुला दिया और सब लोग आते जाते रात के अंधेरे मुझे ठोकर मारते हैं, मैं तो कल सुबह वापस अपने राजमहल चला जाऊंगा। और तब भगवान ने जैसे ही उसने कदम बढ़ाया राजमहल की तरफ जाने के लिए कि भगवान ने कहा, ऐ मेघ, केवल एक रात में ही विचलित हो गया, केवल एक रात में ही विचलित हो गया। उसने हक्का बक्का रहा, चौंका, अपने गुरु की तरफ नजर उठाई, बोले इनको कैसे पता चला कि मैं विचलित हो गया? और तब गुरु ने, सदगुरु ने कहा था, ऐ मेघ, अपने पूर्व जन्म को याद करो कि तुम हाथी के भव में थे, लेकिन एक खरगोश को बचाने के लिए तूने तीन दिन तीन रात तक अपने एक पांव को ऊपर रखा, केवल तीन पांव पर ही तुम खड़े रहे, पांव अकड़ गया, तुमने जैसे ही पांव झुकाया, पांव वापस फैलाया कि पांव सीधा ना हो पाया, तुम इतने अकड़ चुके थे, नीचे गिरे, मर गए, लेकिन तुमने एक खरगोश पर जो महान करुणा और दया की थी उसके पुण्य प्रताप से तुम राजकुमार बने। तब तुम एक हाथी के भव में, हाथी की योनि में रह कर के भी तुमने अपना उद्धार कर लिया, और आज तुम मनुष्य योनि में आकर मनुष्य जन्म प्राप्त करके भी इस तरह विचलित हो गया। और तब कहते हैं मेघ कुमार को अपना पूर्व जन्म स्मरण हो आया, और तब उसने हाथ जोड़कर अपने गुरु से कहा था, भगवान अब ये मेघ आजीवन संत रहेगा और आजीवन ऐसी ठोकरे तो क्या मुझे अब कुछ भी अगर प्रहार कर दिया जाएगा तब भी ये मेघ कुमार सब कुछ सहन कर जाएगा। अब आपको भविष्य में कभी भी कोई शिकायत नहीं मिल पाएगी। गुरु ने शिष्य को क्या दिया? ज्ञान दिया। ज्ञान भावना में लाकर के उसको खड़ा किया। अज्ञान दशा में वो चला गया था। मेघ कुमार अज्ञान दशा में चला गया था, अविद्या मिथ्यात्व दशा में चला गया था, लेकिन गुरु ने उसको सावचेत करके वापस ज्ञान दशा दी, ज्ञान भावना से जोड़ा और इस तरह से वापस मेघ कुमार एक सही पथ का अनुयायी बन गया। इसलिए हमारे लिए ज्ञान भावना जरूरी है ताकि हम अपने अज्ञान को काट सकें। मन में जो आर्त ध्यान, रौद्र ध्यान, जो मेघ कुमार के रात भर चला था आर्त ध्यान, गुरु के दो शब्दों ने उसके आर्त ध्यान की धारा को तोड़ डाला और प्रकाश की धारा पकड़ा दी। पहला है ज्ञान भावना, दूसरा है दर्शन भावना यानी दृष्टि की निर्मलता। दर्शन भावना यानी दृष्टि की निर्मलता। हमारे शरीर की तीस प्रतिशत ऊर्जा तो केवल इस दृष्टि के द्वारा ही खर्च होती है। शरीर में जितनी ऊर्जा है, जीवनी शक्ति है, वो सारी शक्ति में से तीस प्रतिशत ऊर्जा तो केवल आंखों के द्वारा खर्च होती है। अगर आंखें दूषित हैं तो पूरा शरीर ही दूषित हो गया। आंखें दूषित हैं तो मन दूषित है, आंखें दूषित हैं तो हमारे सारे शरीर की ऊर्जा दूषित हो गई। अगर दृष्टि निर्मल हो गई है, हम अगर अपनी आंखों को गलत रास्तों पर नहीं ले जाते, अपनी आंखों को निर्मल रखते हैं, तो आंखें और मन, याद रखो, आंखें हमारे मन की खिड़कियां हैं। आंखें क्या हैं? हमारे मन की खिड़कियां हैं। मन देखता किसके जरिए है? आंखों के जरिए अपने सारे विषयों को देखा करता है। पर आंखें निर्मल यानी मन निर्मल, मन निर्मल यानी आंखें निर्मल, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे मकान की खिड़की मकान से अलग नहीं होती, वैसे ही हमारी दृष्टि हमारे मन से अलग नहीं हो सकती है। दृष्टि की निर्मलता, हमें अपनी दृष्टि को कभी-कभी अगर लगता है दृष्टि दूषित हो गई, हो सकता है मन में आंखों ने देखा किसी विषय को और देखते ही मन में चिंगारी उठ गई, तो मन भी दूषित, आंखें भी दूषित। तत्काल हमें ज्ञान भावना का अनुसरण करना चाहिए, ज्ञान भावना की शरण ग्रहण करनी चाहिए और अपनी दृष्टि को ठीक करना चाहिए।
आंखें खराब, जिंदगी खराब, आंखें निर्मल, जिंदगी निर्मल। कोई व्यक्ति 20 साल की उम्र में भी पवित्र आंखों का स्वामी हो सकता है और कई व्यक्ति 80 साल की उम्र में भी दूषित दृष्टि के मालिक हो सकते हैं। अब ये कहा नहीं जा सकता। मैंने कभी 102 वर्ष के एक व्यक्ति से इंटरव्यू लेते हुए पूछा था कि क्या आपको अपनी पत्नी की याद आती है, गुजरी हुई पत्नी की याद आती है? बोले हाँ साहब, याद आती है। मैंने पूछा केवल पत्नी की याद आती है या उनके साथ जो आपने दाम्पत्य जीवन जिया उसकी भी याद आती है? वो चौंके कि एक संत मुझसे ये सवाल क्यों कर रहा है। मैंने पूछा, मैंने कहा कि मैं केवल जीवन को समझने की दृष्टि से कर रहा हूँ, ये सोचकर कि कोई व्यक्ति जब सौ वर्ष का हो जाता होगा तो काया बूढ़ी हो जाती होगी, तो बाकी सब चीज़ें बूढ़ी हो जाती होंगी। मैंने कहा कि ईमानदारी से जवाब दीजिएगा। और तब उस 102 वर्ष के व्यक्ति ने कहा कि साहब, तब फिर आपके सामने जब सच ही बोलना है तो वो बातें भी याद आती हैं, वो बातें भी याद आती हैं। अर्थात ये दृष्टि की और मन की दूषितता है, ये रौद्र ध्यान हमारे भीतर जारी रहता है, आर्त ध्यान हमारे भीतर जारी रहता है। निमित्त बदल जाते हैं पर भीतर में उलझन जारी रहती है। गीध आसमान में उड़ता है लेकिन ढूंढता क्या है? हम्म, क्या ढूंढता है? मरे हुए जानवर, मांस का टुकड़ा। गीध आसमान में रहता है लेकिन यानी पहुंच तो कहाँ गया है? आसमान की ऊंचाइयों को छूने लग गया है, लेकिन नजर उसकी <laughs> नजर उसकी अपवित्र है, इसलिए वो गलत चीजों को ढूंढता रहता है। हो सकता है कोई व्यक्ति मंदिर में भी चला गया, हो सकता है कोई व्यक्ति ऐसा है जिसने संन्यास भी ले लिया, लेकिन मन और दृष्टि दूषित है तो तो संन्यास लेकर के भी वो गलत चीजें ढूंढता रहेगा, मंदिर में जाकर के भी वो व्यक्ति गलत निमित्तों से जुड़ता रहेगा। कुल मिलाकर ज्ञानी जन कहते हैं दर्शन भावना भाव, दृष्टि की भावना भाव कि मेरी दृष्टि निर्मल रहे, क्योंकि ज्ञानी कहते हैं दंसनेन या सद्दहे, दर्शन से ही श्रद्धा पैदा होती है, दर्शन से ही श्रद्धा पैदा होती है। और अगर श्रद्धा जन्म ले लेती है तो श्रद्धा सबूरी शबरी के द्वार पर राम जी को आना पड़ता है। मूल्य श्रद्धा का है और श्रद्धा तब पैदा होगी जब हमारी दृष्टि साफ सुथरी आईने की तरह निर्मल होगी।
तीसरा है, तीसरी भावना कौन सी है? चारित्र भावना। तीसरी भावना है चारित्र भावना, अर्थात हमारे जीवन में कभी संयम का उदय आए, मैं भी कभी संत जीवन धारण करूं। धन्य है संत जनों को जो कि संन्यास जीवन धारण करके अपनी आत्मा का कल्याण करने में लगे हुए हैं, प्रभु के प्रेम में भीगे हुए दिव्य पथ पर चल रहे हैं। ईश्वर कभी करे कभी मैं भी, ईश्वर करे कभी मैं भी चारित्र ग्रहण करूं और इस तरह से अपनी पांच इंद्रियां और मन पर संयम पाने में सफल बनूं। आज ये बहुत बड़ी बात है कि इस पंचम आर्य में, इस कलयुग में, इस भौतिक युग में भी अनेक अनेक लोग ऐसे होते हैं जो अपने वैभव का त्याग करके, अपनी सुख संपदाओं का त्याग करके और अपनी आत्मा के कल्याण के लिए चारित्र ग्रहण करते हैं। चारित्र क्यों ग्रहण किया जाता है? अपने कर्मों के निग्रह के लिए, अपने पूर्व में बंधे हुए कर्मों को काटने के लिए। तो धन्य है ऐसे लोग, बहुत सारे लोग लेते हैं। ऐसा मत समझिएगा कि कोई विधवा संन्यास लेती होगी, कोई विदुर संन्यास लेता होगा। अगर आप संत जनों को देखने जाएं, उनसे उनका परिचय पूछें तो आप सुनकर के दंग रह जाएंगे। अच्छा, इतना पढ़ा लिखा इंसान और संत बन गया, इतनी अच्छी संपदा रखने वाला व्यक्ति संत बन गया। संत बनने वाला व्यक्ति जब छोड़ कर निकलता है तो जान लिया करता है कि आखिर एक न एक दिन तो सभी चीज़ें छोड़कर जानी ही हैं, और जब सब चीज़ छूट ही जानी है तो फिर क्यों न मैं पहले इनको छोड़कर और इसके त्याग का भी आनंद लूं। वैभव का तो आनंद ले लिया, अब मैं इनके त्याग का भी आनंद लूं। और तब वो लोग चारित्र भावना भाते भाते संयम जीवन, मुनि जीवन, संत जीवन अंगीकार कर लेते हैं। जैनियों का तो मुनि जीवन वैसे भी बहुत कठिन है, और दिगंबर मुनि जो लोग बनते हैं उनका जीवन तो और ज़्यादा कठिन हो गया। अभी देखो शालीभद्र मुनि जी को देखो, आदरणीय आचार्य श्री चंपालाल जी महाराज के समुदाय में उन्होंने दीक्षा ग्रहण की, शायद उन्हीं के समुदाय में दीक्षा ग्रहण की है। तो तेले तेले से तीन तीन उपवास करके वो पारणा करते हैं, और पारणे के दिन क्या लेते हैं? केवल छाछ और बाजरे की रोटी। बाजरे की रोटी भी लुखी, और छाछ में वो बासी रोटी भिगोई हुई नरम हो गई और उसको चूर के खा लिया। तेले तेले कर रहे हैं वो, तीन तीन उपवास से पारणा कर रहे हैं। धन्य है उनको। अरबपति व्यक्ति थे लेकिन संन्यास ले लिया। जो ड्राइवर थे उनको कारें दे दी, जिन जो माली लोग खेत संभालते थे उनको खेत दे दिए, सब कुछ छोड़ छुड़ा के निकल के आ गए। ये धन्य है। देखो भाई, ये चारित्र का जीवन धन्य है कि लोग किस तरह से निकल के आ जाते हैं।
अभी अभी अपन लोग जब इंदौर जाकर आए थे तो आप लोगों ने भी दर्शन किया, क्यों जी? महेंद्र सागर जी महाराज, उनके सुपुत्र मनीष सागर जी महाराज और इन लोगों को देखा, चार्टर्ड अकाउंटेंट, फैक्ट्री के मालिक। लेकिन जब आदमी छोड़कर निकलता है तो ये नहीं देखता कि मैं फैक्ट्री का मालिक हूँ कि गरीब हूँ। जब चरित्र के भाव पैदा हो जाते हैं, त्याग के भाव पैदा हो जाते हैं, आदमी छोड़ छुड़ा करके निकल जाता है। उनका बेटा चार्टर्ड अकाउंटेंट छोड़ छुड़ा के निकल गया। वो देखो शांतिप्रिय सागर जी को देखो, आज 22 साल की उम्र में उन्होंने दीक्षा ग्रहण की, एमए पास है, इस समय पीएचडी कर रहे हैं। महत्वपूर्ण ये नहीं है, महत्वपूर्ण ये है कि छोटी उम्र में भी इन्होंने चरित्र को ग्रहण करके अपने जीवन को धन्य करने की कोशिश की है। चरित्र भावना की अनुमोदना है ये। अहमदाबाद में एक व्यक्ति ने दीक्षा ली थी, इंडिया टुडे वगैरह में सब में उसकी चर्चा आई थी। वो शायद रामचंद्र सूरी जी महाराज के समुदाय में या किसी के महाराज के समुदाय में उन्होंने दीक्षा ग्रहण की थी। तो कहते हैं उन्होंने जब वर्षीदान दिया जाता है तो सड़कों पर गरीबों को उन्होंने हीरे उछाले। वो खुद ज्वेलर्स आदमी था और हीरे उछाल करके उसने दीक्षा धारण कर ली। ये चरित्र की अनुमोदना है भाई, चरित्र की अनुमोदना। धन्य है उन लोगों को जो लोग चरित्र ग्रहण करते हैं, धन्य है उन लोगों को जो चरित्र ग्रहण करने वालों की सेवा करते हैं, धन्य है उन लोगों को जो चरित्र ग्रहण करने वालों की अनुमोदना करते हैं। कहते हैं राजा संप्रति जैन धर्म के इतिहास में इतना अतिशय वैभवशाली और इस धर्म को आगे फैलाने वाला और कोई दूसरा सम्राट नहीं हुआ। जैसे बुद्धिज्म को फैलाने में, बौद्ध धर्म को फैलाने में सम्राट अशोक का हाथ रहा, वैसे ही जैन धर्म को फैलाने में राजा संप्रति का हाथ रहा। और कहते हैं वो राजा संप्रति रोजाना जब मंदिर से लौटकर आता तो मंदिर से लौटकर आने के बाद अपने पूजा घर में अलग से जाकर बैठता और वहां पर चरित्र के जो उपकरण होते हैं कि रजोहरण की मुंहपत्ती की जो वेश होता है मुनि जीवन का, उस मुनि जीवन के वेश को सामने रख करके अनुमोदना करता था कि हे प्रभु, मेरे जीवन में ये वो अवसर कब आएगा कि जब मैं अपने जीवन में यह चरित्र का जीवन धारण करूं। एक राजा बनने वाला व्यक्ति, एक सामान्य व्यक्ति होगा तो राजा बनना चाहेगा, लेकिन एक राजा बना हुआ व्यक्ति चरित्र की अनुमोदना करते हुए भावना भाता है, प्रभु कभी मेरे जीवन में चरित्र का जीवन अंगीकार आए, कभी ऐसा कुछ हो। माना कि वैभव बहुत महान होता है, लेकिन त्याग से ज्यादा महान नहीं हुआ करता। माना कि वैभव महान होता है, लेकिन त्याग से ज्यादा महान नहीं होता। राजा भी संत के पांव में जाकर झुकता है, क्योंकि राजा को पता है कि मेरे पास वैभव तो खूब है, पर जो शांति संत के पास है वो शांति मेरे पास नहीं है। जो त्याग इसने किया है वो त्याग मैं नहीं कर पाया। इसलिए अगर भारत का राष्ट्रपति भी होगा तो संत के सामने जाकर तो वो भी चरण में झुकेगा।
राष्ट्रपति झुका यानी एक भारत झुका है, और भारत झुका है किसके आगे झुका है? त्याग के आगे झुका है, वैभव के आगे नहीं झुका। शायद महात्मा गांधी जब लंदन में गए थे तो उन्होंने पैंट कोट पहनना कबूल नहीं किया, वरन अपने उसी त्याग में जीवन को वही धोती और दुपट्टा ओढ़े हुए वो वायसराय से मिलने के लिए चले गए, विक्टोरिया से मिलने के लिए चले गए, राजमहल में उसी त्याग में जीवन के साथ गए। जब वहाँ पर आपत्ति की गई कि आपको पैंट सूट पहनना पड़ेगा, बोले गांधी वापस जा सकता है, गांधी जाएगा यानी भारत जाएगा वापस, ये सोच लो। गांधी अगर यहाँ से चला गया तो पूरा भारत तुम्हारे यहाँ से जा रहा है, क्योंकि महात्मा गांधी जो महात्मा कहलाता है वो वैभव के कारण नहीं, वो त्याग के कारण कहलाता है। और भारत में अब तक हजारों साल से यही त्याग पूजा जाता रहा। अब आज की तारीख में जो राजनीतिज्ञ लोग त्याग को छोड़ चुके हैं और वैभवशाली जीवन जीने लग गए हैं, अब उनके पास केवल नेतागिरी रह गई है, उनके पास वो भारत के आदर्श तो रहे नहीं कि, कि जब पता चलता है वाइसराय और विक्टोरिया और एलिजाबेथ जो भी उस समय के इंग्लैंड के महारानियां और महाराजा थे, वो स्वयं चल कर के महात्मा गांधी को सामने लेने के लिए आते हैं। संपूर्ण विश्व का वहाँ सम्मेलन होता है, लेकिन एकमात्र गांधी जी को लेने के लिए स्वयं महाराजा और महारानी सामने जाते हैं, क्योंकि एक सूट पहनकर आदमी अपने आप को शोभाजनित तो बना सकता है, लेकिन केवल धोती, एक दुपट्टा ओढ़ करके उस त्याग को स्थापित कर सकता है वहाँ। और इसीलिए आज भी विश्व मानता है कि पता नहीं उस 40 किलो के आदमी में ऐसी कौन सी ताकत थी कि उस ताकत से आज भी पूरी दुनिया प्रेरणा ले रहा है। चरित्र त्याग में होता है और त्याग भावना हमेशा हमारे भीतर होनी चाहिए। ये भावना होनी चाहिए कि मैं आहार है तो आहार में भी त्याग की भावना रखूं, कपड़े हैं तो कपड़े में भी त्याग की भावना रखूं, मकान है तो मकान में भी त्याग की भावना रखूं। मतलब हमेशा ये भावना दिल में रखनी चाहिए कि मैं चरित्र के प्रति ग्रहण हो सके तो अच्छी बात है, और ना भी हो पाए तो भगवान से प्रार्थना जरूर हो, प्रभु कभी मैं अपने जीवन में चारित्र का जीवन धारण करूं, अंगीकार करूं, चाहे एक दिन के लिए आए। मैंने कभी भैरव सिंह जी शेखावत से कहा था कि आप भले नेतागिरी करते हुए जिएं, लेकिन जब आप गीता का इतना सम्मान करते हैं और गीता से एक प्रेरणा लेना चाहते हैं तो गीता से प्रेरणा लीजिए कि अपनी ज़िंदगी की अंतिम सांस मैं एक सन्यासी की तरह त्याग करूंगा, एक नेता की तरह, राजनेता की तरह त्याग नहीं करूंगा। शायद जिस तरह से भगवान कृष्ण ने अर्जुन को प्रभावित किया था और जिस तरह से उसकी सोई हुई चेतना को जागृत किया था, मुझे लगता है अर्जुन ने जब अपनी काया छोड़ी होगी तो उसने गीता के ज्ञान को ज़रूर जिया होगा, और चाहे वेश अंगीकार किया या नहीं किया ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन उसके जीवन में त्याग में सांस धारा जरूर आई होगी और गीता को उसने अंतिम क्षण में जो उनका संन्यास योग है उसको जरूर जिया होगा, क्योंकि गीता के अंश अंश को अर्जुन ने जिया था, अंश अंश को उसने आत्मसात किया था, तो संन्यास को भी उसने जरूर आत्मसात किया होगा। यह चरित्र भावना है, अपन लोगों को भानी चाहिए और मन में परिकल्पना, भावना ये जरूर बनाए रखनी चाहिए। हे प्रभु जी, कभी ऐसा अवसर मेरे जीवन में जरूर उदय आए कि मैं अपने जीवन में कभी संत जीवन धारण करूं। ज़्यादा ना सही, एक महीने के लिए सही, एक साल के लिए, एक दिन के लिए सही, वो भी नहीं तो मेरी अंतिम सांस के समय तो कम से कम मोह माया न रहे, कम से कम अंतिम सांस के समय तो तेरा सुमिरन रहे, बाकी सब मोह माया मेरे दिमाग से हट जाए। ये चरित्र भावना भाने से व्यक्ति के जीवन में चरित्र का उदय आता है। पूर्व में पूर्व में बंधे हुए कर्मों की निर्जरा होती है, क्षय होते हैं। हमारे जो चिकने कर्म हैं, जो हमारे चिकने कर्म हैं कि जिनको हम लोग तप त्याग के द्वारा भी काट नहीं सकते, वो चिकने कर्म भी चरित्र की अनुमोदना करने से, चरित्र भावना भाने से हमारे जीवन में वो कर्म कट सकते हैं। और चौथी भावना है वैराग्य भावना। चरित्र और वैराग्य यूं तो दोनों एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन संभव है कि अनेक लोग चरित्र को तो धारण कर लेते हैं, संयम जीवन तो धारण कर लेते हैं, लेकिन फिर भी अपने राग अनुराग के अनुबंधों को नहीं छोड़ पाते। वैराग्य की भावना इसलिए जरूरी है ताकि व्यक्ति राग अनुराग के बंधों बंधनों को छोड़ सके। पत्नी को तो छोड़कर आ जाता है व्यक्ति चरित्र भावना के चलते, लेकिन पत्नी की याद नहीं छूट पाती। भगवान बुद्ध के चचेरे भाई थे एक सिद्धार्थ। कहते हैं कि एक दफा भगवान बुद्ध सिद्धार्थ के यहां पर आहार चर्या करने के लिए आए थे, तो आहार ग्रहण किया। सिद्धार्थ की पत्नी बाल संवार रही थी और सिद्धार्थ उसके बालों को सहला रहे थे कि तभी पता चलता है कि बुद्ध आहार चर्या करने के लिए आए हैं। तो वो अपनी पत्नी से कहता है कि मुझे अब जाना पड़ेगा क्योंकि मेरे बड़े भाई बुद्ध बन करके आए हैं, नहीं जाऊंगा तो ठीक नहीं लगेगा, मुझे जाना पड़ेगा। तब पत्नी कहती है तुम जाओ भले ही, लेकिन मेरे ये गीले बाल सूखे उससे पहले लौट करके आ जाना। अब वो सिद्धार्थ तो चला गया, पहले उसने आहार समर्पित किया, फिर अपने राजमहल से कुछ दूरी तक उनको छोड़ने के लिए निकला। तो जब बाहर निकला तो बुद्ध ने अपना भिक्षा पात्र उस सिद्धार्थ के हाथ में थमा दिया।
बढ़ते रहे। अब वो सिद्धार्थ की हिम्मत ही नहीं हो पाई ये कहने के लिए कि साहब अब अपना भिक्षा पात्र थामिए, क्योंकि मेरी पत्नी ने मुझसे कहा था कि जब तक मेरे बाल सूखे उससे पहले लौट के आ जाना। अब उसकी हिम्मत ना हो पाई, सो साथ साथ चलता रहा, तो 10-12 किलोमीटर चल गया होगा। बुद्ध अपने स्थान पर पहुंच गए। वहां पर बुद्ध के इंतजारी में सैकड़ों लोग बैठे थे। भगवान बुद्ध ने वैराग्य पर प्रवचन दिया, वैराग्य भावना से जुड़ा हुआ प्रवचन दिया और उस प्रवचन को सुनकर अनेक अनेक लोगों के मन में वैराग्य पैदा हो गया और उन्होंने कहा हम तो बुद्ध की शरण ग्रहण करेंगे और संन्यास भिक्षु जीवन धारण करेंगे। और उसी समय हजारों लोग बैठे थे। उसी समय बुद्ध ने सिद्धार्थ को पूछ लिया था कि बोल भाई तुम्हारी क्या इच्छा है? <laughs> सब मेरी क्या इच्छा है, जैसा आपका आदेश। अब जैसा आपका आदेश ये कहते ही अन्य भिक्षुओं ने सोचा कि ये भी भिक्षु बनना चाहता है, उसको भी भिक्षु बना दिया गया। अब वो भिक्षु बन तो गया, लेकिन मन में वो पत्नी के शब्द हमेशा गूंजते रहते थे, मेरे बाल सूखे उससे पहले तुम लौट के आ जाना, मेरे बाल सूखे उससे पहले लौट के आ जाना। ये लाइन, ये पंक्ति जिंदगी भर उसका पीछा करती रहती है। वो भिक्षु जीवन को जीता है लेकिन अपनी पत्नी के शब्दों को भूल नहीं पाता। आखिर कहते हैं कि जब बुद्ध का निर्वाण हो जाता है तो वो सिद्धार्थ हिम्मत करके वापस अपनी पत्नी के पास लौट कर जाता है और कहता है, ओ प्रियतमे, देखो मैं तुम्हारे पास वापस लौट आया हूँ। तब पत्नी कहती है, अहो मैं नहीं जानती थी कि मेरे शरीर में ऐसा क्या है, ऐसा कौन सा आकर्षण है कि जिसके चलते तू ये महान भिक्षु जीवन छोड़ करके वापस मेरे पास राजमहलों में लौट कर आया है। मैं अब इस योग्य नहीं हूं कि तुम्हारे साथ रहूं और तुम्हें भी इस योग्य नहीं समझती कि तुमको अपने साथ रखूं। आप इतने महान शरण को प्राप्त करके भी और इस कंगालियत की तरफ आ गए। जाइए आप वापस, क्योंकि मेरे दिल में जो श्रद्धा भरा स्थान आपका बना हुआ है आप उसे बने हुए रहने दीजिए। कहीं आप जहां मैंने आपको बिठा रखा है जिस पूजा के स्थान पर, कहीं आप वहां से नीचे न गिर जाएं। और तब कहते हैं कि जो बुद्ध सिद्धार्थ का उद्धार, उद्धार नहीं कर पाते हैं, उस सिद्धार्थ का उद्धार उनकी पत्नी कर देती है। हालांकि भिक्षु बन जाते हैं लेकिन उसकी याद उनसे नहीं छूट पाती। इसलिए मैंने कहा चारित्र तो ग्रहण हो जाता है लेकिन वैराग्य भावना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि व्यक्ति चारित्र ग्रहण करके भी अपने राग अनुराग के बंधनों को तोड़ डाले, ये कोई ज़रूरी नहीं है। इसलिए वैराग्य भावना भी होनी चाहिए। वैराग्य यानी अनासक्ति।
पतंजलि जी ने बहुत अच्छे शब्द में कह दिया था कि जब कहा गया कि योग क्या है तो उन्होंने क्या कहा? योगश्चित्त वृत्ति निरोध। योग क्या है? चित्त वृत्तियों का निरोध ही योग है। बोले चित्त की वृत्तियों का निरोध होगा कैसे? तो कहा गया अभ्यास वैराग्याभ्याम तन निरोध। अभ्यास और वैराग्य के द्वारा उन वृत्तियों का निरोध किया जा सकता है। निरोध कैसे? अनासक्ति के द्वारा, अभ्यास के द्वारा। तो चाहे ज्ञान भावना का अभ्यास हो, दर्शन भावना का अभ्यास हो, चरित्र और वैराग्य भावना का अभ्यास हो, लेकिन अभ्यास और अनासक्ति के द्वारा व्यक्ति निरोध कर सकता है। तो अनासक्ति रखें, सब लोगों के साथ रहते हुए भी, सब कुछ खाते पीते हुए भी अनासक्ति का भाव रखें, आसक्त न हो जाएं। लोगों के साथ रहो, मिलो जुलो, उठो बैठो, हंसो खिलो, लेकिन बंद करके मत रहो। पत्नी है तो पत्नी से भी बंध के मत रहो। ठीक है, संसार की व्यवस्था है, पति पत्नी आप बन चुके, भाई बहन बन चुके, माँ बेटा बन चुके, ये संसार की व्यवस्था है, लेकिन साथ रहो पर मोह माया में बंध करके उलझ मत जाओ। जैसे कमल के फूल पानी में रहते हुए भी पानी से निर्लिप्त रहा करते हैं, सहजता से रहा करते हैं, वैसे ही हमें भी संसार में रहना चाहिए। सब लोगों के साथ हैं मगर फिर भी सब लोगों से मुक्त हैं। ज्ञानी भगवंत कहते हैं कि शुभ ध्यान की तरफ बढ़ने वाला व्यक्ति आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान, इन दो ध्यानों से बचे और शुभ ध्यान की तरफ बढ़ने के लिए धर्म ध्यान की तरफ कदम बढ़ाए और धर्म ध्यान को जीने के लिए ज्ञान भावना, दर्शन भावना, चरित्र भावना और वैराग्य भावना, इन चार चार भावनाओं की अनुमोदना सदा करता रहे, इनके प्रति श्रद्धा रखे और जहाँ तक हो सके संसार में अपन सब लोग रहें पर अनासक्त योगी बन करके संसार में जिए। श्री भगवान अपन लोगों को आज इतनी ही प्रेरणा समर्पित करते हैं। सब लोगों को बहुत बहुत दिव्य प्रेम। नमस्कार।